Hey guys, what's up? Hoping you are doing well. I'm Veer. Welcome to Study Lover. देखिए आज की कोट कितनी शानदार है। कोट से पहले तो आदमी इतने शानदार है यार, इनको देखते ही मोटिवेट हो जाता है बंदा। मतलब वाकई यार कुछ पर्सनैलिटीज ऐसी होती हैं जिनको बस देखने भर से ही आदमी के अंदर से मोटिवेशन आने लगता है। तो ऐसी ही एक पर्सनैलिटी थे APJ Abdul Kalam sir. देखिए इनकी कोट थी, बहुत ही शानदार कोट है। If you want to shine like a sun, first burn like a sun. मतलब ये है कि यार लाइफ में आपको हार्ड वर्क करे बगैर कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसे ही रातों रात अलादीन का चिराग घिसे और कुछ ऐसा आविष्कार हो जाए कि आप जो चाहते हैं लाइफ में वो मिल जाए, तो पॉसिबल नहीं है। और अगर ऐसा कुछ मिल भी गया तो यार आप वहाँ पे मेहनत करके नहीं पहुँचे हैं, आप उस पोस्ट को संभाल नहीं पाओगे। उस पोस्ट पर पहुँचने के लिए जितनी मेहनत चाहिए वो मेहनत ही आपको तपा तपा के एक हीरा बनाती है, आपको एक ऐसा इंसान बना देती है जो कि उसकी गरिमा रख सके जिस पोस्ट के लिए आप तैयार कर रहे हैं। तो इसलिए हमेशा कभी भी अगर बात आए कि मेहनत करनी है तो मेहनत करने से कभी भी पीछे मत हटो, ठीक है। एक दो बार दो तीन आदमी ऐसे हैं जिनका चेहरा देखने से ही मोटिवेशन मिल जाता है। APJ Abdul Kalam sir हो गए, स्वामी विवेकानंद जी हो गए, दो चार आदमियों की फोटो अपने आसपास रखा करो यार, हर टाइम मोटिवेट फील करोगे। ओके, तो हम देखिए Economic Survey के लेक्चर पढ़ रहे थे। अभी हमने फर्स्ट और सेकंड लेक्चर जो फर्स्ट और सेकंड चैप्टर जो है वो कंप्लीट किया है। आइए अब हम देखते हैं कि आगे हम क्या करने वाले हैं। पहले ओवरव्यू ले लेते हैं कि हम कंप्लीट कर चुके हैं। देखिए सेक्शन फर्स्ट है हमारा, ये कंप्लीट हो चुका है। इसमें 5 लेक्चर हैं। आप लोग पहले ये वाले लेक्चर देखिएगा जो अभी इस नया लेक्चर देखने जा रहे हैं। इससे क्या होगा, आप लोगों का यहाँ पे बेस बन जाएगा। क्या CPI है, क्या WPI है, क्या फिस्कल डेफिसिट होता है, ये सारी जितनी भी टर्म्स है मैक्सिमम Economy से रिलेटेड, ये सारी मैं पीछे 5 लेक्चरों में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। आज है हम सेकंड सेक्शन अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस सेकंड सेक्शन का ये थर्ड चैप्टर है यहाँ पे, मतलब सेकंड सेक्शन का तो फर्स्ट चैप्टर है, वैसे थर्ड चैप्टर है ये। थर्ड चैप्टर Demonetisation से रिलेटेड है। Demonetisation के क्या क्या फायदे हैं, क्या क्या नुकसान है, Demonetisation किस तरीके से हमारी Economy पे इंपैक्ट डाल रहा है, क्या शॉर्ट टर्म है, क्या लॉन्ग टर्म है, आगे आने वाले टाइम में किस तरीके से हमारी Economy का नेचर चेंज करने वाला है, तो वो सारी चीज़ हम लोगों को इस वाले चैप्टर में देखने को मिलेगी। और देखिए Economic Survey बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। SBI का भी देखिए अभी नोटिफिकेशन आ गया है। SBI के लिए, RBI के लिए, SSC के लिए, UPSC के लिए, या कोई भी सर्विस कमीशन है, हर एक के लिए बहुत ही अच्छा होता है ये। इससे क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। क्यों? क्योंकि यार Economy की जान होता है Economic Survey, जिससे निकल के आता है ये। तो देखिए इसीलिए पढ़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छी नॉलेज भी मिलती है, हम लोगों को पता रहता है कि हमारे देश में हो क्या रहा है। ओके, आइए तो चैप्टर में देख लेते हैं कि चैप्टर में है क्या क्या। देखिए ये वाला थर्ड चैप्टर है हम लोगों का। तो इस थर्ड चैप्टर का जो टाइटल है वो ये है, Demonetisation टू DFI और डिमोनाइज्ड। मतलब इसकी मतलब एक तरीके से पूजा या फिर राक्षस, मतलब ये अच्छा है हमारी Economy के लिए या फिर खराब है हमारी Economy के लिए। तो एक एक पॉइंट यहाँ पे एनालिसिस किया गया है, इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है। जो ये टोटल इन्होंने 10 पॉइंट में इसको कवर करने की कोशिश की है, ये इसके चैप्टर हैं, ठीक है।
तो ये इतने नंबर पेज पे हैं जो इसके पेजेस नंबर दे रखे हैं यहाँ पे। तो इंट्रोडक्शन है फर्स्ट वाले में, तो फिर उसके बाद में बैकग्राउंड फैक्ट्स की किस किस वजह से ये लिया गया है, क्या सिचुएशंस थी, फिर उसके एनालिटिक्स दिए हैं इन्होंने, फिर इसके बेनिफिट्स दिए हैं, फिर early evidence for the potential और लॉन्ग टर्म बेनिफिट क्या क्या होने वाले हैं, शॉर्ट टर्म क्या क्या होने वाले हैं इंपैक्ट Economy पे, जीडीपी पे क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ the government मतलब जिससे कि बैंक में पैसा आ जाएगा फिर उसका रीडिस्ट्रीब्यूशन होना है, और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जो इन्होंने चलाई थी वो भी इसमें फायदा करने वाली है। फिर इन्होंने मतलब मार्कर बोला है कि सक्सेस किस तरीके से सक्सेस करने वाला है आगे आने वाले टाइम में, तो वो भी ये लोग मतलब इसमें एक्सप्लेन किया है बहुत अच्छे से। और मैक्सिमाइजिंग और लॉन्ग टर्म बेनिफिट और मिनिमाइजिंग शॉर्ट टर्म कॉस्ट। तो देखिए एक कंप्लीट एनालिसिस हो जाएगा। अगर कोई मेंस का राइटिंग का आंसर आ रहा है या एसए भी इससे रिलेटेड आ रहा है, कोई Demonetisation से रिलेटेड, तो आप आराम से लिख पाएंगे। बहुत ही सारे पॉइंट्स आप लोगों को इसमें देखने के लिए मिलेंगे। ओके, तो पहले हल्का सा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं इसका, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं वैसे तो, पर लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं इसको कि 8 नवंबर को शाम को Narendra मोदी जी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है उनका भाषण एक स्पीच हुआ था, ठीक है ना। तो उस स्पीच में उन्होंने एक हिस्टोरिक डिसीजन लिया कि 500 और 1000 के नोटों को उन्होंने बंद कर दिया इमीडिएट इफेक्ट से। मतलब अगली सुबह से उनको कोई लेने वाला नहीं था। सुबह से क्या, जिसने लेक्चर सुना था शाम को ही लेना बंद कर दिया था। तो इस तरीके की कंडीशन यहाँ पे बन गई थी। मतलब इन पे क्वेश्चन मार्क लग गया कि इन पैसों को कोई नहीं लेगा। अब ये हिस्ट्री हो चुके थे ओनली एक स्पीच की वजह से। तो इसमें हुआ क्या था, 86% करेंसी, मतलब लगभग जो ये 500 और 1000 की वैल्यू है, अगर इन नोटों की पूरी वैल्यू ली जाए, 500 और 1000 के नोटों को जोड़ा जाए तो जो इनकी वैल्यू है टोटल पैसों की वो 86% थी। और बचे हुए जो 100 के या फिर 50 के रह गए, 10 के रह गए, 5 के, 20 के, जो भी ये नोट है आगे, उनकी वैल्यू कितनी बच गई, बस 14% वैल्यू। तो 86% जो वैल्यू थी करेंसी की, 86% करेंसी आज उस टाइम पे एक स्पीच की वजह से लोगों के पास होते होते भी उसको यूज नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके का ये डिसीजन था, हिस्टोरिक डिसीजन था। इससे पहले इतने लार्ज स्केल की करेंसी को इमीडिएट इफेक्ट से कभी विड्रॉल नहीं किया गया था। और बोला क्या गया था कि सारे नोट डिपॉजिट करने हैं 30 दिसंबर 2016 तक। मतलब एक न्यू ईयर की ईव पर, जो न्यू ईयर आने वाला है हमारा, उसकी ईव पर हम लोगों के हाथ में नए नोट होने चाहिए, बस पुराना कोई भी नोट नहीं होना चाहिए। ये टारगेट था इसका। और इसके बीच में देखिए एक रिस्ट्रिक्शन थी कि आप लोग पैसे भी नहीं निकाल पाएंगे आप बैंक से। पहले तो ये रहा था कि 2.5K निकाल पाए, कभी फिर उसको 2K कर दिया, तो ये भी ऊपर नीचे मतलब घटाए जा रहे थे, बाद में आके 4000 कर दिया। तो इस तरीके से डिसीजन लिया गया था जो कि एक हिस्टोरिकल डिसीजन था, और जिस तरीके से इसको इम्प्लीमेंट किया गया वो सारी चीजें हमने देखी हैं। और अब आने वाले लेक्चर में उन सारी चीजों का बहुत ही अच्छे से एलेबोरेशन आप लोग देखेंगे।
देखिए कितने अच्छे वर्डों में इसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। उसमें Economic Survey में ये बोला गया है कि जो Demonetisation India में हुआ है वो unprecedented in the international economy history, ऐसा Economy हिस्ट्री में कभी हुआ ही नहीं है। मतलब इतना सीक्रेसी से और सडननेस से जो डिसीजन निकल के आया, और वो भी किस टाइम पे, जब इकोनॉमिक कंडीशन एकदम नॉर्मल थी, पॉलिटिकल कंडीशन भी नॉर्मल थी। अगर कहीं पे Demonetisation का स्टेप्स लिया जाता है तो वहाँ पे इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ही खराब होती है, वहाँ पे पॉलिटिकल कंडीशन बहुत ही खराब होती है। रुपीज की या फिर जिसकी भी जो जिस देश की भी जो भी करेंसी है उसकी वैल्यूज बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो चुकी होती है, वैल्यू की मार्केट में कोई कमी नहीं होती, मतलब जो करेंसी है उसकी मार्केट में कोई वैल्यू नहीं होती है, तो तब जाके Demonetisation का स्टेप्स लिया जाता है। लेकिन इंडियन Economy में ऐसा कुछ भी नहीं था। यहाँ पे जो स्टेप्स लिया गया वो बिल्कुल ही एक नॉर्मल इकोनॉमिक कंडीशन हम लोगों की चल रही थी और इवन बहुत ही अच्छी कंडीशन बनी हुई थी। जो अदर Demonetisation आज से पहले ओकर हुए हैं, जो लिए गए हैं उसके स्टेप्स Demonetisation के, वो हाइपर inflation की वजह से लिए गए हैं। हाइपर inflation क्या होता है? ये एक तो inflation होता है जो हम नॉर्मल पढ़ते हैं, उसकी वजह से कि जो कोई भी है, जैसे आपने प्याज की ले लीजिए, जो वैल्यू है बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, और जब Demonetisation हुआ उसके 2-3 दिन बाद फिर एक शोर मचा मार्केट में, जिसकी वजह से साल्ट की वैल्यू भी 500-500 रुपये में साल्ट बिक रहा था, नमक जिसको हम लोग बोलते हैं। तो इस तरीके से जो वैल्यू इंक्रीज होती है, एक मतलब एक तो होता है नॉर्मल इंक्रीज होना, एक होता है बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाना। मतलब मान लीजिए कि ये एक नमक की थैली आपको अगर मिलने लगे 20,000 रुपए में, तो 20,000 रुपए में अगर ये नमक की थैली मिलने लगे, 20,000 रुपए किलो आपको प्याज मिलने लगे, तो इसका मतलब आपकी जो वैल्यू है करेंसी की वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है, करेंसी की वैल्यू कुछ भी नहीं रही है। तो उस कंडीशन में नॉर्मली जो है Demonetisation जैसे स्टेप्स लिए जाते हैं करेंसी को फिर से मतलब बढ़ाने के लिए उसकी वैल्यू और फिर से उसकी जगह दिलाने के लिए जो कि उसकी जगह है। तो एक्सट्रीम सर्कमस्टेंसेज में इस तरीके के स्टेप्स लिए जाते हैं, ओके। पर लेकिन हमारे यहाँ पे नॉर्मल कंडीशन थी। आगे ये क्या बोले कि जो अनप्रेसिडेंटेड जो स्टेप्स लिया गया ये हमारी Economy को लेके, ये हमारी world की Economy के हिसाब से अगर world के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, इंटरनेशनल Economy के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो ये अनप्रेसिडेंटेड है, पर India के लिए हिसाब से नहीं है अनप्रेसिडेंटेड। क्यों? क्योंकि India में हम पहले भी Demonetisation कर चुके हैं, एक तो 1946 में और दूसरा 1978 में। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है कि पहले भी हम Demonetisation जैसी एक्टिविटी कर चुके हैं, पहले भी हम अपनी Economy के साथ एंजॉय कर चुके हैं हमारे पॉलिटिशियन जो है। देखिए ये इस तरीके के स्टेप्स Economy को सही डायरेक्शन में ले जाने के लिए ही होता है, ठीक है। तो इसीलिए इस तरीके के स्टेप लिए जाते हैं जाकि आने वाले टाइम में या कुछ भी रहे हमारी Economy कभी प्रॉब्लम ना पड़ जाए। नॉर्मली क्या होता है, जब भी कोई ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस होता है, जैसे कि कहीं भी मतलब कोई क्राइसिस टाइप का आ रहा है, तो क्राइसिस मेनली किस वजह से आता है, उसका रीजन होता है। क्या रीजन होता है? क्राइसिस इस वजह से आता है, देखिए बहुत ज्यादा टाइम जो क्राइसिस आता है वो पैसे की कमी की वजह से आता है। मार्केट में पैसे की कमी होती है और जिसकी वजह से जो कस्टमर है वो कुछ भी खरीद नहीं पाता है। जब वो कोई खरीदेगा नहीं तो डिमांड नहीं बढ़ेगी मार्केट में, और जब डिमांड नहीं बढ़ेगी तो सप्लाई करने वाला सप्लाई किसको करेगा, तो सप्लाई भी नहीं हो पाएगी। तो इसी वजह से जो जितना जितना मैटर ये जितना भी माल ये बना चुके हैं यहाँ पे, वो सप्लाई भी नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि कोई खरीद ही नहीं रहा है। मान लीजिए एग्जाम्पल ले लीजिए, बहुत सारे स्कूटर बना दिए, बहुत सारी गाड़ी बना दी, गाड़ी बना के उन्होंने रख दो थी, पर लेकिन कोई कस्टमर खरीद ही नहीं रहा है, तो मार्केट वो पड़ी रहेगी गैराज में खड़ी, मतलब जितने भी गोडाउन है वहां पड़ी रहेंगी सारी, उनको कोई खरीदने नहीं आएगा। तो इसीलिए तो मार्केट में पैसे की पंपिंग करनी पड़ती है। पंपिंग करने से क्या होगा, आदमी के पास में पैसा आएगा, पैसा आएगा तो आदमी खरीदेगा, खरीदेगा तो फिर ये और सप्लाई करेंगे। तो इसलिए डिमांड एंड सप्लाई का एक तरीका जो स्टार्ट हो जाता है, एक प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है, उसकी वजह से हमारी Economy एक अच्छे लेवल पे काम करती रहती है। तो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस में क्या होता है, जब मॉनेटरी पॉलिसी को स्टिमुलेट किया जाता है, मतलब मॉनेटरी पॉलिसी को स्टिमुलेट करना मतलब मार्केट में पैसा बढ़ाया जाता है, या तो इंटरेस्ट रेट कम किया जाता है। इंटरेस्ट रेट कम करेंगे तो आदमी क्या करेंगे, पैसा लेंगे, पैसा लेंगे तो फिर मकान खरीदेगा, कोई कुछ बनाएगा अपना, कोई कुछ खरीद के लाएगा, जो भी किसी को जरूरत है, कोई मोबाइल खरीदेगा, कोई कपड़े खरीदेगा, तो मार्केट में डिमांड बढ़ती है, और फिर डिमांड बढ़ती है तो फिर सप्लाई करने वाले मिल ही जाते हैं। तो इसके लिए जब इस तरीके की कंडीशन होती है तो एक वर्ड यूज किया है इन्होंने, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, helicopter drop, helicopter drop of money. मतलब एक तरीके से आप पहले पिक्चर देखिए तब आप लोगों को ज्यादा समझ में आएगा। ये देखिए, हेलीकॉप्टर में से मनी ड्रॉप की जा रही है, मतलब लोगों के पास में मनी भेजी जा रही है। अब जिन भी जिन आदमियों को ये मनी मिलेगी, ये सारे आदमी फिर क्या करेंगे, कोई पार्टी करेगा जाके, कोई कपड़े खरीद के आएगा, कोई अगर कोई पार्टी भी करने जा रहा है तो पिज्जा खाएगा ना जाके, पार्टी करने जा रहा है तो पनीर खाएगा ना जाके, चिकन बिरयानी खाएगा ना जाके। तो जहां भी जो भी चीज खाएगा या जो भी चीज खरीदेगा तो डिमांड बढ़ेगी मार्केट में। अब डिमांड बढ़ेगी तो सप्लाई करने वालों की जरूरत पड़ेगी, सप्लाई करने वालों में यार किसी आदमियों को जॉब भी मिलेगी, बहुत सारे आदमियों को मैटर भी सप्लाई होगा बहुत सारा। अगर पनीर खा रहा है तो पनीर, या कुछ भी खा रहा है, कुछ खरीद रहा है तो कपड़ा खा रहा है तो मतलब कपड़ा खा रहा है <laughs> बोल रहा हूँ यार, कपड़ा खरीद रहा है तो मतलब कपड़ा आएगा मार्केट में, ठीक है। कई बार तो मतलब टंगना बिल्कुल कहाँ साथ नहीं देती है। तो इस तरीके से मतलब मार्केट में फिर सप्लाई बढ़ेगी। तो इसी तरीके से यार ट्रेड चलता है, इसी तरीके से हमारी Economy अच्छे लेवल पे काम करती है। तो ये काम कब किया जाता है, ये काम तब किया जाता है जब मार्केट में पैसों की कमी होती है, तो उस टाइम पे ग्रोथ बढ़ाने के लिए इस तरीके से इसको हेलीकॉप्टर ड्रॉप बोलते हैं हम, ठीक है। अब इसकी एक अपोजिट टर्म भी है, उसको देख लीजिए आप। इसकी अपोजिट टर्म है वो ये है यहाँ पे Helicopter Hoover, इसको याद रखिएगा। देखिए दोनों टर्म बिल्कुल पूछी जा सकती हैं कि किन कंडीशन में कौन सी यूज करते हैं, ठीक है। जब मार्केट में कमी है पैसे की तो मार्केट में मतलब चीजों की जिस तरीके से यहाँ पे मतलब ये पूरा एग्जाम्पल लेके समझाया, तो उस टाइम पे क्या करते हैं, उस टाइम पे हम हेलीकॉप्टर ड्रॉप यूज करते हैं। पर Helicopter Hoover हुआ है Demonetisation में। हूवर का मतलब होता है वैक्यूम क्लीनर, मतलब सोख ली गई है मनी यार मार्केट से। ये देखिए यहाँ पे ये होता है वैक्यूम क्लीनर, ये चीजों को सोख लेता है, आप लोगों ने देखा होगा। और बहुत ही अच्छा इसका एग्जाम्पल आप लोगों ने देखा होगा थ्री इडियट में, जिस तरीके से जो कैटरीना, वो कैटरीना बोल रहा हूँ, करीना कपूर की जो बहन होती है, जब उसकी डिलीवरी कराई जाती है तब वैक्यूम क्लीनर का वो होता है कि तरीके से वो वैक्यूम क्लीनर होता है, मतलब चीजों को सोखने के लिए। और नॉर्मली आप लोगों ने घरों में भी देखा होगा और हॉस्पिटल्स में भी देखा होगा। तो मतलब एक तरीके से मनी को सोख लिया गया है Demonetisation में। यहाँ पे क्या किया जाता है, नॉर्मली क्या किया जाता है, मनी को ड्रॉप किया जाता है कि मार्केट में मनी जाए। तो हमारे यहाँ पे जो हुआ है वो नॉर्मली क्या होता है, एडवांस Economy में एक्सपेंड की जाती है, मनी को एक्सपेंड किया जाता है। India में क्या हुआ है, Demonetisation हुआ है, जिससे मनी रिड्यूस हो गई है। तो reverse the helicopter drop, helicopter hoover हुआ है। तो दोनों टर्म याद रखेगा, कोई भी ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर हो सकता है, एसएससी, बैंकिंग या फिर यूपीएससी, किसी में भी ये पूछा जा सकता है बहुत आराम से। अब ये देखिए यहाँ पे ग्राफ की हेल्प से भी इसको समझाने की कोशिश इन लोगों ने की है। Demonetisation पहले भी हो चुका है, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है क्वेश्चन। 1946 में देखिए करेंसी की वैल्यू कितनी कम हो गई है मार्केट में। फिर कब हुआ था Demonetisation, फिर यहाँ पे आके हुआ है 1978 में, ठीक है। फिर यहाँ पे आके देखिए वैल्यू की कितनी कमी हो गई, बिल्कुल खत्म हो गई मार्केट में वैल्यू। पर लेकिन अगर आज की डेट में देखें तो ये सबसे कमी आई है अब वाली है। इसने 86% ऑफ मार्केट की वैल्यू, मतलब 86% ऑफ करेंसी खत्म कर दी है, जो यहाँ पे अभी Demonetisation हुआ है। ये देखिए सबसे ज्यादा मार्केट से मतलब जो वैल्यू मनी है वो हुवर कर ली गई है, सोख ली गई है, वैक्यूम क्लीनर की तरह मतलब साफ कर दी गई है। तो इस तरीके से करेंसी जो है बिल्कुल खत्म हो गई थी मार्केट से कुछ दिनों के लिए तो लगभग। तो ये यहाँ पे इन्होंने ग्राफ के थ्रू से इसको समझाया है। अब ये देखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जा सकते हैं कई बार, इसके ऊपर शॉर्ट नोट पूछा जा सकता है। जैसे कि मेंस जो एग्जामिनेशन होता है बैंकिंग में, तो उसमें इसके ऊपर छोटा ऐसे लिखने के लिए आ सकता है कि किस तरीके से इनके एम्स होती हैं, क्या इनके एम था जिसकी वजह से Demonetisation हम लोगों ने किया। नॉर्मली क्या Demonetisation कर रहे थे, हाइपर inflation की वजह से कर रहे थे, पर लेकिन हमारे यहाँ ऐसी कोई कंडीशन ही नहीं थी, हमारी डायमेंशन ही बिल्कुल दूसरी थी। करप्शन को करब करने के लिए, करप्शन को खत्म करने के लिए, जिन लोगों के पास में ब्लैक मनी दबी हुई है, जिन लोगों के पास में अनअकाउंटेड मनी रखी हुई है, उसको खत्म करने के लिए, काउंटरफिट करेंसी को रोकने के लिए, मतलब नकली जाली नोट रोकने के लिए जो कि बाउंड्री से पार होकर India में आते हैं। हमारे जो पड़ोसी देश हैं उनके यहाँ से बहुत ज़्यादा ब्लैक मनी, हमारे ब्लैक मनी और जो काउंटरफिट करेंसी है वो बहुत ज़्यादा आती है। और खासकर इसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश का नाम लिया जाता है। इन दोनों के यहाँ पे हमारे जो बॉर्डर है उससे बहुत ज़्यादा मनी सप्लाई होती है। और ये भी बोला जाता है कि दोनों ही कंट्री में मतलब बहुत ही लार्ज स्केल पे हमारी करेंसी को यूज किया जाता है। तो इसीलिए मतलब ये इस तरीके की कंडीशन होती है कि हमारी करेंसी, देखिए किया किस लिए जाता है ये, अगर हमारी कंट्री में कोई काउंटरफिट करेंसी और नकली नोट आएंगे, मान लीजिए India हो गया, इसमें अगर कोई काउंटरफिट करेंसी आ रही है, कोई नकली नोट आ रहा है, तो जो हमारे यहाँ पे जितने भी सिटीजन है उनका हमारी करेंसी में ट्रस्ट खत्म हो जाएगा। देखिए वो सोचेंगे कि यार ये नकली तो नहीं है। अभी आप लोगों ने देखा होगा 10 रुपए का सिक्का है, उसको बहुत सारे नकली आ चुके हैं मार्केट में, तो लोग बाग लेने से पहले एक बार देखते हैं कि असली है नकली है। तो इस तरीके का अगर हमारी करेंसी पे हमारा ट्रस्ट खत्म हो जाएगा तो बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी यार Economy के लिए। तो इस तरीके की कंडीशन को रोकना पड़ता है। इस तरीके की कंडीशन के बारे में सोचने से पहले हमको 4 बार सोचना पड़ता है कि इस तरीके की कोई सिचुएशन ना हो जाए।
तो इसलिए ये काउंटरफिट करेंसी को रोकने के लिए किया गया है। तीसरा क्या किया गया है, टेररिस्ट एक्टिविटीज के लिए। देखिए बहुत सारी चीजें होती हैं, एक आप लोगों ने हवाला भी सुना होगा, हालांकि आगे भी आएगा, हवाला का नाम सुना होगा, बहुत सारे ऐसी चीजें होती हैं। ये क्या होता है, मतलब एक तरीके से टेररिस्ट एक्टिविटी में बहुत ज्यादा यूज किया जाता है। करते क्या है इसमें, नॉर्मली टेररिस्ट को फंडिंग की जाती है बिना करेंसी को मूव किए हुए। मतलब मान लीजिए एक आदमी तो दिल्ली में है और दूसरा आदमी यहाँ पे चेन्नई में है, तो अगर दिल्ली वाले आदमी को चेन्नई में कोई टेररिस्ट है उसके द्वारा कोई एक्टिविटी करवानी है तो वो यहाँ से क्या करेगा, इसको बोलेगा कि आप वहाँ पे कुछ भी कांड मतलब करवाना होगा तो इसको बोलेगा आप वहाँ पे कर दीजिए। और जो इस वाले आदमी का यहाँ पे एजेंट रहता है तो यहाँ से फिजिकल मनी नहीं जाएगी, यहाँ पे ये वाला एजेंट इसको मनी दे देगा। और अगर इस वाले आदमी को यहाँ पे कुछ करवाना होगा तो फिर यहाँ से फिजिकली मनी ट्रांसफर नहीं होगी, इस वाले एजेंट को बोल देगा कि आप वहाँ पे काम करा दीजिए। तो इस तरीके की कंडीशन होती है। तो इस तरीके से टेररिस्ट फंडिंग होती है। और आपने जम्मू और कश्मीर में भी एग्जाम्पल दिया होगा, वहाँ पे कितनी बार मतलब 500-500 रुपये या 1000-1000 रुपये दे के आदमियों को तैयार किया जाता है पत्थर फेंकने के लिए। तो इस तरीके की कंडीशन आती है। तो जब से आप लोगों ने देखा होगा, जब से Demonetisation हुआ है जम्मू कश्मीर में इस तरीके की एक्टिविटी बहुत बंद हो गई है। क्यों? क्योंकि लोगों के पास में पैसा ही नहीं है। और ये तो देखिए मेन फंडा है जिसके लिए ये Demonetisation यूज किया गया है, जिसके ऊपर पूरा बवाल चल रहा है, ब्लैक मनी। ब्लैक मनी एक ऐसी मनी होती है, ब्लैक मनी कोई काली मनी नहीं होती है। आप लोग सोच रहे हैं कि काली मनी होती है, ऐसा कुछ नहीं है। ब्लैक मनी एक ऐसी मनी होती है जिसके ऊपर लोग टैक्स नहीं पे करते हैं, जिसको टैक्स बचाते हैं, अपने पास छुपा के रखते हैं, जिसे टैक्स ना दिया जाए, गद्दों में छुपा के रखते हैं, छतों में, मतलब छतों को ऐसा बनाते हैं कि उसमें ब्लैक मनी छुप जाए और पता नहीं कोई वॉशरूम में, पता नहीं कहाँ कहाँ छुपा के खेतों में रखते हैं। मतलब जिस तरीके से टैक्स बचाया जाए उस तरीके से बचाने की कोशिश करते हैं, तो उसको ब्लैक मनी कहते हैं, जिसके ऊपर टैक्स ना दिया जाता हो। ओके, तो ये फोर्थ हो गया। फिफ्थ में क्या बोला गया, कहीं ना कहीं रिजीम चेंज, मतलब एक तरीके से रिजीम, मतलब पहली गवर्नमेंट जो कि यूपीए गवर्नमेंट थी, तो यूपीए गवर्नमेंट से अब कौन सी आ गई, अब एनडीए गवर्नमेंट आ गई है, ठीक है। तो यूपीए गवर्नमेंट से अब एनडीए गवर्नमेंट आ गई है, अब BJP गवर्नमेंट आ गई है CONGRESS से। देखिए यूपीए जो होता है वो कॉम्बिनेशन ऑफ the बहुत सारी, यूपीए जो CONGRESS है उसमें मेन पार्टी है, और जो छोटी छोटी और कई सारी पार्टी मिली है तो उस सबको मिला के यूपीए बोल देते हैं। ऐसे ही एनडीए और BJP में भी यही डिफरेंस है, BJP मेन पार्टी हो गई और छोटी छोटी दो चार पार्टी और मिल गई, तो मिलके इसको पूरी को एनडीए बोल दिया हमने। तो ये दोनों में डिफरेंस है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे चेंज हुआ है, यूपीए से एनडीए में चेंज हुआ है। तो ये भी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि पहले जो करप्शन चल रहा था, घोटाले चल रहे थे, 2G call scam और पता नहीं कौन कौन से और सारे, तो उससे बोल रहे हैं कि अब ये भी दिखाने की कोशिश की है कि अब एक बहुत ही ट्रांसपेरेंसी और स्क्रूटनाइज सिस्टम आ गया जिसमें ये सारी चीजें अब अवेलेबल नहीं होंगी। तो ये दिखाने की बात की गई है। और ऊपर से देखिए जितनी भी चीजें हो रही हैं, अब ये बोला गया कि आने वाले टाइम में कि एक ऐसा डिटर्मिनेशन लिया गया है कि उनको पेनलाइज किया जाएगा जिन्होंने इलीगल एक्टिविटीज की हैं, इस तरीके की कोई भी इस तरीके की कोई भी चीज की है और इस तरीके की कोई भी उनके पास में वेल्थ है तो उनको पेनलाइज किया जाएगा। तो ये भी सारी चीजें मतलब ये शो करने के लिए, मतलब ये एम थे दिखाने के लिए कि इन्होंने ये स्टेप्स लिए हैं। और देखिए यहाँ पे ये बोल रहे हैं ये पहले स्टेप्स नहीं है, इससे पहले भी अर्लियर भी इस तरीके के एफर्ट लिए गए हैं। पहले क्या किया था, एसआईटी एसआईटी बनाई गई थी, मतलब स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई गई थी, ये किसके अंडर में बनाई गई थी? आपको उन आदमी का नाम लिखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। उन आदमी का नाम आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि किसके अंडर में ये एसआईटी गठित की गई थी, ठीक है ना। और देखिए क्या बोला गया, फिर ब्लैक मनी के लिए एक्ट आया था, जिसके पास ब्लैक मनी है अपनी ब्लैक मनी को आके बता दो यहाँ पे, तो आपके मतलब छूट जाएगा पीछा। तो ऊपर से फिर बेनामी ट्रांजैक्शन, बेनामी ट्रांजैक्शन क्या होता है? एक इस तरीके का ट्रांजैक्शन, मतलब नाम में ही दिख रहा है बेनामी, जिसको किसी नाम ना हो, किसी भी नाम से ट्रांजैक्शन किया जाता हो, मतलब एक तरीके से ये भी उसी तरीके का होता है जिस तरीके से आप ब्लैक मनी कह सकते हैं, कुछ कुछ उसको कंपेयर कर सकते हैं एक मोटा मोटा तौर पर। मतलब ये भी कहीं ना कहीं आप लोगों के पास में बहुत सारी वेल्थ है, उसको दिखाना ना पड़े, बेनामी दूसरों के नाम पर ट्रांजेक्शन किया जाता है अपने, मतलब एक आदमी है मान लीजिए कोई रमेश नाम का, क्या करता है दूसरे के उसकी ही प्रॉपर्टी होती है किसी और के नाम पे, कुत्ते बिल्ली पता नहीं क्या क्या नाम पे, बहुत सारे आदमी पता नहीं किस किस के नाम पे अपनी प्रॉपर्टी लगा के रखते हैं। तो अभी MODI जी ने भी अपने भाषण में बोला था कि जो अगला नंबर है वो बेनामी ट्रांजेक्शन का है, मतलब जिस तरीके से कंडीशन आप लोग लेके चल रहे हैं अब उस पर नेक्स्ट हथियार डलने वाला है। ओके, और क्या स्टेप्स लिए गए थे? और लिए गए थे देखिए एक्सचेंज इंफॉर्मेशन के साथ में, मतलब बहुत सारी कंट्री के साथ में एग्रीमेंट किए गए थे, स्विट्जरलैंड के साथ में, मॉरिशस के साथ में, साइप्रस के साथ में। तो इनके साथ में क्या किया था कि इनको बताना है कि हमारे वाली कंट्री के जो सिटीजन है उनका कितना पैसा यहाँ पे है, मतलब ब्लैक मनी कितनी हमारी कंट्री के जो नेता है या कोई भी ब्यूरोक्रेट है किसने वहां पे ले जाके पैसा रख रखा है, तो इन वाली कंट्री से इंफॉर्मेशन मांगी गई थी कि उनकी इनकम डिस्क्लोजर कीजिए। तो इस तरीके की स्कीम्स चलाई गई थी। तो ये सारी इनकम डिस्क्लोजर जिसकी, जैसे कि ये पांचवा नंबर हो गया इनकम डिस्क्लोजर, मतलब क्या है इसमें कि आपको इनकम डिस्क्लोज करनी है, अपनी खुद बताना है कि कितनी इनकम है, आपके ऊपर कौन कौन डिपेंडेंट है। तो इससे क्या रहेगा, एक पूरा खुल के आएगा कि आपकी सैलरी कितनी है और आपकी मतलब टोटल आपके पास में मनी कितनी है। तो अगर आपकी सैलरी और आपका जो सोर्स ऑफ इनकम है उससे ज्यादा आपके पास में मनी पाई जाती है तो इसका मतलब आपने कहीं ना कहीं इलीगल एक्टिविटीज की है। तो ये सारे स्टेप्स पहले भी लिए जा चुके हैं, ऐसा नहीं है कि Demonetisation एक स्टेप्स लिया गया है इन चीजों को कर्ब करने के लिए। अगर आप देखिए सारी कंट्री जिनका यहाँ पे नाम लिया गया है, मॉरिशस, साइप्रस और स्विट्जरलैंड, ये सारी टैक्स हेवन कंट्री कहलाती है। मतलब यहाँ पे टैक्स लोगों को पे नहीं करना पड़ता है, इसीलिए लोग बाग यहाँ पे जाके अपना पैसा रख देते हैं ताकि उस पर टैक्स ना पे करना पड़े। India में तो दुनिया भर का टैक्स पे करना पड़ता है। ये सारी मैक्स देखिए दो कंट्री आइलैंड कंट्री है और ये भी एक छोटी सी कंट्री है, एक बार मैप में देख लीजिए। मॉरिशस यहाँ पे पड़ता है, देखिए छोटा सा आइलैंड दिख रहा है आपको, छोटे छोटे बिंदी से यहाँ पे मॉरिशस पड़ता है, यहाँ पे छोटा सा आइलैंड है, यहाँ पे साइप्रस पड़ता है और स्विट्जरलैंड यहाँ पे पड़ता है अंदर। तो ये देखिए छोटे छोटी सी कंट्री है, क्या करते हैं नॉर्मली ये करते हैं कि इन वाली कंट्री पे जाके, इन वाली मतलब आइलैंड पे जाके लोग बाग क्या करते हैं अपनी छोटी सी एक कंपनी खोल लेते हैं और इन वाली के साथ में हमारे क्या है डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस बोलते हैं उसको। तो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस का मतलब एक ऐसा रूल सेट कर लेते हैं इनके साथ में कंट्री कि अगर कोई आदमी यहाँ पे टैक्स पे कर रहा है तो उसको यहाँ पे टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा, इस तरीके की सिचुएशन बन जाती है। तो आदमी क्या करते हैं यहाँ पे जा जाके अपना पैसा रख देते हैं और फिर यहाँ से India में इन्वेस्ट करते हैं और फिर बोलते हैं कि वहां पे हमने टैक्स पे कर दिया इसलिए हम यहाँ पे टैक्स पे नहीं करेंगे।
तो इस तरीके की चीजें यहाँ पे इन्वॉल्व रहती हैं। इवन India की भी बहुत सारी कंपनी क्या करती है, यहाँ से यहाँ पे जाती है और यहाँ से अपनी सब्सिडरी बनाती है और फिर वहां से India में आके इन्वेस्ट करती है। तो ये टैक्स बचाने के लिए सारा काम किया जाता है। तो इस तरीके के स्टेप्स टैक्स को कम करने के लिए जाते हैं हमेशा। अब यहाँ पे हमारा सेकंड पॉइंट स्टार्ट हो गया है। सेकंड पॉइंट देखिए, यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट हमारा हो चुका है इंट्रोडक्शन, अब सेकंड पॉइंट आ गया बैकग्राउंड फैक्ट। अब बैकग्राउंड फैक्ट के बारे में हम लोग यहाँ पे बातें करेंगे। ओके, तो इसमें यहाँ ये इसमें थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो कैश को हम दो तरीके से अंडरस्टूड कर सकते हैं, उसकी दो डायमेंशंस है। कौन सी डायमेंशंस है? एक तो उसका फंक्शन क्या है, किस तरीके से फंक्शन करता है, और दूसरा उसका नेचर क्या है, ओरिजिन क्या है टैक्स का। उन दोनों पे ये बात कर रहा है। फर्स्ट फंक्शन और सेकंड क्या है, उसका नेचर क्या है। तो ये दो चीजें समझाने की बात कर रही है। तो फंक्शन क्या होता है? फंक्शन होता है मीडियम ऑफ एक्सचेंज। मतलब जैसे आप लोगों ने देखा होगा पहले जो बार्टर सिस्टम यूज करते थे वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज हुआ करता था। लोग बात क्या करते थे, जिसके पास चावल है वो दूसरे को गेहूं दे देगा, जिसके पास में राइस है वो दूसरे को वीट दे देगा, जिसके पास में टमाटर है वो दूसरे को ऑनियन दे देगा, प्याज दे देगा। तो इस तरीके से एक दूसरे से कन्वर्ट कर लिया करते थे। पर लेकिन यार मान लीजिए किसी के पास में टमाटर है और उसको प्याज की जरूरत नहीं है तो क्या करें, तो उस टाइम पे फिर मनी पिक्चर में आनी स्टार्ट हो गई। तो इसीलिए इसको मीडियम ऑफ एक्सचेंज यूज किया जाने लगा फिर मनी को। तो एक तो ये हो गया इसका फंक्शन, और दूसरा नेचर क्या होता है। नेचर देखिए कैश हो सकता है, इलिसिट हो सकता है, मतलब इलीगल हो सकता है। एक तो इलीगल हो सकता है और एक इलीगल नहीं हो, तो दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस होता है ये। तो ये दोनों चीजों पे यहाँ पे डिफरेंस करने की कोशिश इन लोगों के द्वारा की गई है यहाँ पे। तो फंक्शन और नेचर दोनों में इन्होंने डिफरेंस किया है। यहाँ पे क्या बोला है कि ये क्या हो सकता है, व्हाइट, मतलब आप क्या बोल रहे हैं आगे तो कि व्हाइट मनी भी हो सकता है और ब्लैक मनी भी हो सकता है। मान लीजिए किसी कोई घर है, कोई हाउस होल्ड है, आप घर में ही ले लीजिए, हमारी जो मम्मी वगैरह है या घर पे और भी कोई है, मतलब पापा वगैरह या जो भी है, क्या करते हैं मनी को सेव करने के लिए लिखते हैं। इमरजेंसी मान लीजिए किसी को बीमारी हो गई कुछ, या कहीं पे और चाहना पड़ गया, एक्सीडेंट वगैरह हो गया कहीं पे, तो जो इमरजेंसी के लिए पैसा रखा जाता है वो व्हाइट मनी होता है। ऐसा नहीं है कि वो उससे टैक्स से बचाने के लिए रखा गया है। और ब्लैक मनी देखिए इन्होंने बताया कि टैक्स इवेजन जिसपे किया जाता है, हम लोगों ने अभी किया था सब्सक्रिप्शन के थ्रू रखा गया है, भले ही उसको किसी भी तरीके से हम यूज कर रहे हो, तो ट्रांजेक्शन के थ्रू जो यूज किया जा रहा है उस तरीके से जिसके ऊपर टैक्स ना पे किया गया हो वो ब्लैक मनी होता है। और मनी लॉन्ड्रिंग का अभी मैंने एग्जाम्पल भी दिया था आप लोगों को, मतलब क्या होता है मनी लॉन्ड्रिंग में क्या करते हैं, ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट किया जाता है। और जो हवाला मैंने बताया था वो हवाला वो अलग चीज था, मनी लॉन्ड्रिंग अलग चीज है। हवाला का मतलब होता है बिना फिजिकली मनी को ट्रांसफर किए हुए काम करवा लेना अपना, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कोई कंट्री कहीं पे टेररिस्ट भेज रही है, तो बिना वहां पे पैसा भेजे हुए जो उनका एजेंट है वहां पे मनी पे कर दे, वो हवाला होता है। तो दोनों में डिफरेंस है, ये दोनों को इंटरमिक्स मत कीजिएगा। तो ये दोनों में अलग अलग चीजें हैं दोनों। अब यहाँ पे दूसरी चीज समझाने की कोशिश कर रहे हैं Economic Survey में। अब बोल रहे हैं कि करेंसी टू जीडीपी रेशियो क्या है, मतलब कितनी करेंसी हमारी मार्केट में है उसका जीडीपी के साथ में क्या रेशियो है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पे बोल रहे हैं कि देखिए 12% था कब, जब हमारा देश लगभग आजाद हुआ और हमारी फर्स्ट गवर्नमेंट आई थी पिक्चर में, तब की बात कर रहे हैं, 1952 से 53 के बीच की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे लगभग 12% था, पर लेकिन फिर क्या हुआ, ये डिक्लाइन की बात कर रहे हैं फर्स्ट डेकेड में।
डिक्लाइन हो गया, कितना हो गया, 9% हो गया आते आते कब तक, 67 तक, तो इतना घट गया यहाँ पे। फिर अपवर्ड चलना स्टार्ट हुआ, मतलब 68 तक हो चुका था लगभग, 70 से फिर अपवर्ड चलना स्टार्ट हुआ और फिर अपवर्ड ही चलता रहा, अपवर्ड 2000 तक चलता रहा। और आपको पता है कि 1991 में हमारे यहाँ पे बहुत सारे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए थे, तो तब तक लगभग 2000 तक इसके बीच में पड़ गया, ऊपर को चलता रहा। इसके बाद में फिर डिक्लाइन आया। डिक्लाइन कब आया, जब हाई inflation हो गया। हाई inflation की वजह से आप लोगों ने देखा होगा 2008 में कितना ज्यादा बुरी कंडीशन हो गई थी Economy की। लोगों को लग रहा था कि अब फिर से Economy डूबने वाली है, और डूबते डूबते बची है कि लगभग डूबी गई थी, बहुत बुरी कंडीशन बन गई थी हर एक लेवल पे। तो उसके बाद में फिर 2010 तक उसी तरह की कंडीशन चलती रही, हम फिर से बाउंस होके आए, वापसी हम फिर से निकल के आए उस सिचुएशन में थे, और फिर से रीबाउंडेड हुई। कब हुई, अब जाके मतलब 2014-15 में आप लोग कह सकते हैं फिर से लगभग ये आने के बाद में मतलब चीजें मतलब अप्स और डाउन में चल रही हैं, ठीक है ना। फिर व्हेन मतलब inflation होता है तो घट जाती है और डिफ्लेशन होता है फिर वही कंडीशन होती है। तो यही चीजें यहाँ पे चल रही हैं, एक ऊपर नीचे दोनों तरीके। तो यहाँ पे देखिए अब फिर inflation डिक्लाइन हो गया है तो अब फिर से मतलब बढ़ गई है। तो दोनों कंडीशन चलती रहती है Economy में, ये हमेशा ये डिपेंड करता है कि किस तरीके की Economy की सिचुएशन है। और देखिए आप ये चीजें सोचने वाली है कि आज की डेट में जो Economy है वो world की Economy से कनेक्ट हो चुकी है, तो इसलिए कोई भी इस तरीके का स्टेप्स रहता है वो पूरे ऑल ओवर world पे इंपैक्ट डालता है, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा G20 economy है वो भी आज की डेट में इससे कनेक्ट होकर चलती है। तो G20 economy का मेन फंडा ये रहता है, वहाँ पे RBI के गवर्नर्स मिलते हैं और फाइनेंस मिनिस्टर्स मिलते हैं आके world की Economy को एक अच्छे लेवल पे रखने के लिए, जिससे world की Economy एक अच्छे लेवल पे रह सके। तो ये इसका फंडा होता है। ओके, आइए अब आगे देखते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए टेबल दी गई है Economic Survey में, ये क्या बोल रहे हैं कि dual dimensions of the cash बोल रहे हैं, एक तो व्हाइट होता है और दूसरा ब्लैक होता है। तो दोनों का नेचर समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या क्या होता है, फंक्शंस के बेस पे यहाँ पे बोल रहे हैं। देखिए ट्रांजेक्शन होता है, मान लीजिए कोई कंपनी अपने एम्प्लॉयर को सैलरी पे कर रही है तो कैश में पे करेगी तो बेचारा टैक्स भी देगा वो, तो सारा काम होगा, तो इसलिए ये क्या हो गई, ये व्हाइट मनी हो गई। लेकिन छोटी छोटी जो एंटरप्राइज होती है, मान लीजिए आप लोगों ने घर पे ही कोई मशीन मतलब लोअर या ट्रैक सूट बनाने की कोई फैक्ट्री लगा ली छोटी सी, तो आप वहाँ पे एम्प्लॉयर को अपनी सैलरी दे रहे हैं, अपना बिजनेस कर रहे हैं, पर लेकिन उनके सैलरी पे टैक्स नहीं लग रहा है, मतलब आप उनको कैश में पे कर रहे हैं, तो इस तरीके से वो ब्लैक मनी हो गई। दूसरा स्टोर के बेस पे बोल रहे हैं, मान लीजिए हाउस होल्ड, जैसे घर का मैं भी बता रहा था किसी ने मनी सेव कर रखी है इमरजेंसी के लिए, तो ब्लैक मनी नहीं है, वो व्हाइट मनी है। पर लेकिन अगर बिजनेसमैन बहुत सारा कैश अपने घर में रखता है और कैंडिडेटों में डिस्ट्रीब्यूशन करता है, इलेक्शन में यूज किया जाता है, वो सब ब्लैक मनी होता है। तो इनमें सब में डिफरेंस करने की कोशिश कीजिएगा, छोटा छोटा माइन्यूट सा डिफरेंस होता है। ये भी सेविंग है और ये भी सेविंग है अगर देखा जाए तो, पर लेकिन ये सेविंग गलत तरीके से यूज हो रही है, बिना टैक्स के पे कर रही है, पर लेकिन ये इमरजेंसी के लिए रखी गई है हाउस होल्ड के पास में। तो सब में आप थोड़ा थोड़ा डिफरेंस करके चलिएगा, कंफ्यूज नहीं होना इन सब टर्म्स में। ओके, अब यहाँ पे ये इसकी सहायता से ही, मतलब टेबल की सहायता से ही समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि impact of demonetisation short term में क्या होने वाला है और लॉन्ग टर्म में क्या इंपैक्ट होने वाला है। देखिए ये पहले तो मनी और इंटरेस्ट रेट के बेस पे बता रहे हैं। कैश डिक्लाइन शार्पली, मतलब कैश खत्म हो गया, कहाँ से, मार्केट से कैश खत्म हो गया है बिल्कुल। कैश रिकवर हो रहा है बट सेटल, मतलब लोअर लेवल पे सेटल हो रहा है, मतलब लंबे टाइम में आने के बाद में फिर से कैश आना स्टार्ट हो जाएगा मार्केट में। अब ये थोड़ी ना कि कैश रहेगा ही नहीं। बैंक में डिपॉजिट बहुत ज्यादा बढ़ गया है एकदम, अभी आने वाले टाइम में बैंक का डिपॉजिट डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आरबीआई के पास में बहुत ज्यादा लाइबिलिटीज आ गई है। लाइबिलिटीज वो रहती है जो आदमी को पे करनी होती है, बैंक के पास में पैसा है वो पे करना है, तो बैंक आने वाले टाइम में इसकी लाइबिलिटीज डिक्रीज हो जाएगी, श्रिंक होएगी, क्योंकि इसको वापस करना है, रिटर्न करना है जो पैसा आया हुआ है। यहाँ पे क्या होगा, अभी क्या होगा, पैसा बाहर निकालना है बैंक से, तो क्या करेंगे, इंटरेस्ट रेट डिक्रीज कर देंगे। इंटरेस्ट रेट डिक्रीज कर देंगे तो लोग बाग लोन लेंगे, कोई स्कूटर खरीदेगा, कोई साइकिल खरीदेगा, कोई मोबाइल फोन खरीदेगा, कोई घर बनाएगा। तो इस तरीके से स्टेप्स लेंगे सब, तो शॉर्ट टर्म पे ही होंगे, पर लॉन्ग टर्म में फिर से जो रेट है वो अपने नॉर्मल रेट में आ जाएगा और ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, मतलब फिर से चीज़ें सेटल डाउन होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये सारे स्टेप्स हो गए जो ये यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं। यहाँ पे और भी फॉल कर सकता है, ये नहीं कि फॉल नहीं होगा। यहाँ पे देखिए रेट फॉल कर सकता है, पर लेकिन उसका कोई ये नहीं है कि कितना फॉल करेगा, क्योंकि यहाँ पे तो बहुत ही ज्यादा करेगा एकदम इमीडिएट में, क्योंकि बहुत ज्यादा मनी है बैंक के पास में, तो बैंक को मनी बाहर निकालनी है। और यहाँ पे देखिए फाइनेंशियल सेविंग की बात कर रहे हैं, फिर ये मतलब सेविंग की बात कर रहे हैं, तो सेविंग तो इंक्रीज होनी है और यहाँ पे भी इंक्रीज ही रहेगी, ज़्यादा आदमी कैश निकालेंगे नहीं, अब बैंक में ही पड़ा रहेगा। और करप्शन तो देखिए खत्म होना ही होना है, करप्शन तो डिक्लाइन होना ही है, जिसके लिए स्टेप्स लिया गया है। करप्शन के पीछे तो ये पूरी महामारी चल रही है। फिर देखिए ब्लैक मनी के बारे में बात करें कि लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म क्या इंपैक्ट होंगे। यहाँ पे क्या होगा कि देखिए एकदम से ब्लैक मनी खत्म हो जाएगी, क्या सारी बैंक में पहुंच गई है, और लंबे टाइम तक भी अनअकाउंटेड जो मनी है उसका फ्लो रिड्यूस हो जाएगा लंबे आने वाले टाइम तक भी। ओके, प्राइवेट वेल्थ भी देखिए खत्म हो गई है, लोगों के पास में तो मनी रही नहीं है और कहीं पे भी मनी नहीं रही है, सब जो बैंक में पहुंच गई है। और आने वाले टाइम में भी मतलब कुछ तो होगी और कुछ वापसी भी आएगी, तो दोनों ही केस देखने को मिलेंगे। और रियल इस्टेट में भी देखिए कंटिन्यूअसली डिक्लाइन मिल रहा है देखने के लिए, क्योंकि वहां पे भी मनी जो होती है वो पंपिंग की जाती है, मैक्सिमम ब्लैक मनी होती है वहां पे जो पंप की जाती है, बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालने वाला। पब्लिक सेक्टर की वेल्थ भी देखिए उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। क्यों इफेक्ट नहीं पड़ रहा है पब्लिक सेक्टर की वेल्थ पर? क्योंकि पब्लिक सेक्टर की जो होती है वो गवर्नमेंट का सेक्टर होता है, और गवर्नमेंट के पास में तो मनी जा चुकी है आज की डेट में, तो वहां पे तो मतलब खत्म होने की बात ही नहीं है, दुनिया भर का पैसा आ चुका है, गवर्नमेंट बोल लीजिए, आरबीआई बोल लीजिए, एक ही बात है। तो इतना सारा पैसा है तो वहां तो थोड़ा, वहां पे थोड़ी ना खत्म होने वाला है, वहां पे तो कैश दुनिया भर का है। तो इस तरीके से वहां पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है उस चीज का। आगे देखिए क्या एक्सप्लेन कर रहे हैं इसी से रिलेटेड, फिर बोल रहे हैं कि जो डिजिटाइजेशन वगैरह है, फॉर्मलाइजेशन वगैरह है, आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारी चीज़ें होनी स्टाफ, बहुत सारी चीज़ें मतलब लोग पेटीएम यूज़ कर रहे हैं या फिर डेबिट कार्ड वगैरह यूज करना स्टार्ट कर दिया है। तो ये सारी चीज़ें, Aadhaar enable payment system use करना स्टार्ट कर दिया है। तो ये सारी चीज़ें इंक्रीज हो रही हैं आज की डेट में, बहुत ही ज़्यादा स्केल पे इंक्रीज हुई है और आने वाले टाइम में भी ये इंक्रीज ही होंगी। हालांकि लोग बाग कैश भी निकालेंगे पर फिर भी ये चीज़ें आगे कंटिन्यू रहेंगी, ऐसा नहीं है कि ये बंद हो जाएंगी, क्योंकि आदमी अब समझ गए हैं। गवर्नमेंट बहुत सारे इंसेंटिव भी दे रही है इनके ऊपर कि आप डिजिटल फॉर्म यूज करो तो आपको ये फायदा होगा, ये करने से ये फायदा होगा। और रियल इस्टेट्स वगैरह में भी देखिए, जो घर वगैरह खरीदते बेचते हैं उनमें भी मनी चलती है, बहुत ज़्यादा ब्लैक मनी रहती है, वहाँ पे भी डिक्लाइन हुआ है। और आने वाले टाइम में भी मतलब कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा। और आगे जो GST की बात कर रहे हैं, GST impose होने वाला है, उसके भी अलग से इफेक्ट देखने को मिलेंगे। तो ये सारा एक कंबाइंड नेचर का इफेक्ट देखने को मिलेगा हर जगह यहाँ पे। और ब्रॉडर Economy की बात करिए, मतलब नॉर्मल तौर पे क्या होगा, जॉब लॉस हो गई है, पर लेकिन आने वाले टाइम में जॉब लॉस हुई है, इनकम लोगों की घट गई है, सोशल सेक्टर डिसरप्शन हुआ है, बहुत सारे कैश इंसेंटिव सेक्टर्स जो है, जैसे कि एग्रीकल्चर ले लीजिए, जहाँ पे मेनली कैश के ऊपर ही सारा काम होता है, वहाँ पे इंपैक्ट पड़ा है बहुत ज़्यादा। पर लेकिन आने वाले टाइम में ग्रेजुअली सब कुछ स्टेबलाइज हो जाएगा और सब चीज़ें फिर से बैक टू the track आ जाएगी, तो सारी चीज़ें नॉर्मल वे में चलने लगेगी फिर से। अब देखिए ये वाला पॉइंट मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ कि जीडीपी में थोड़े टाइम के लिए तो इम्पैक्ट पड़ेगा, पर लेकिन आने वाले टाइम पे फिर लॉन्ग टर्म में एक अच्छा लेवल पे बढ़ जाएगी। और कैश जो अभी मैंने बताया, कैश इंसेंटिव सेक्टर एग्रीकल्चर हो गया, रियल इस्टेट हो गया, फिर ज्वेलरी वगैरह हो गई, उन पे इम्पैक्ट पड़ेगा। और किस तरीके से जीडीपी के साथ में वो चीज़ें हो रही है वो मैंने अभी आप लोगों को पीछे डिस्कस करी थी, वही सब चीज़ें हैं। पर लेकिन आने वाले टाइम में लॉन्ग टर्म में देखिए क्या होगा, फिर चीज़ें वहाँ पर क्या होंगी, लॉन्ग टर्म में जो इनफॉर्मल आउटपुट है मतलब वो भी एक तरीके से डिक्लाइन होगा, बट लेकिन आने वाले टाइम में फिर जीडीपी बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे, फिर चीज़ें नॉर्मल होना स्टार्ट हो जाएंगी। टैक्स कलेक्शन की देखिए एकदम तो इंक्रीज हुआ है बहुत ज़्यादा, क्योंकि पैसा सब कुछ पहुंच गया है, जिसने बिल पे नहीं किया था पता नहीं कब कब का रुका था वो सब ने पे कर दिया है। पर आने वाले टाइम में ग्रोथ डिक्लाइन होगा तो उसकी वजह से इनडायरेक्ट और मतलब कॉर्पोरेट टैक्स जो है वो कम कलेक्शन हो पाएगा, तो इसलिए उस पर अलग तरीके का इंपैक्ट पड़ सकता है। और पर ओवरऑल जो टैक्स है वो लॉन्ग टर्म के लिए वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएंगे, क्यों? क्योंकि सारी मनी बैंकिंग सिस्टम में आ चुकी है। अनसर्टेनिटी और देखिए अनक्लियरिटी और क्रेडिबिलिटी तो कहीं ना कहीं इंपैक्ट हुई है हल्की फुल्की सी, वो देखिए शॉर्ट टर्म के लिए होती भी है, एक तरीके से अनसिक्योर फील करता है आदमी की खुद की करेंसी ले ली गई है और मतलब उनके पास में पैसा नहीं है, लोगों के पास सब्जी तक खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, ड्यूरेबल गुड्स के लिए परचेज करना भी लोगों ने पोस्टपोन कर दिया था, तो इस तरीके की चीज़ होती है। पर लेकिन आने वाले टाइम में वो एक स्ट्रेंथन स्टेप्स निकल के आएगा और सब एक ट्रस्ट फील करेंगे, जो चीज़ें नॉर्मल हो रही खराब हो रही थी वो सब सही होनी स्टार्ट हो जाएंगी और फिर से रिमोनेटाइजेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सारे शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म इंपैक्ट इन्होंने यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की है वेरी ब्यूटीफुली वे में एक टेबल की हेल्प से। तो देखिए यहाँ से देखने के बाद में आप लोगों को अगर Economic Survey पढ़ रहे हैं तो जरा जरा सी देर में आप उसमें को निकल सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम चीज़ तो मैं यहाँ पे कवर करके चल ही रहा हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो उसके बाद में आप पढ़ सकते हैं। पर देखिए दो चीज़ आप पढ़ सकते हैं वहाँ पे, एक इंट्रोडक्शन वाला पार्ट जो रहता है, जो इटैलिक वर्ड में लिखा रहता है, तिरछे से वर्ड जो रहते हैं, उसको जरूर पढ़ लिए कीजिए आप, और एक कंक्लूजन।
यहाँ पे देखिए बेनिफिट समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या होने वाले हैं। तो बेनिफिट्स भी वहाँ पे एक पॉइंट था, अगर आप लोग देखें ये बेनिफिट्स यहाँ पे ये देखिए एनालिटिक हो गया और ये बेनिफिट्स हो गए यहाँ पे। अब बेनिफिट्स पे आ गए हैं, ये बेनिफिट्स यहाँ पे समझाने की बात कर रहे हैं कि बेनिफिट्स क्या क्या होने वाले हैं इसके, ठीक है। बेनिफिट्स देख लेते हैं आप। बेनिफिट्स में देखिए क्या बोल रहे हैं कि एक तरीके से बेनिफिट्स के तीन चीजें यहाँ पे ले रहे हैं। सबसे बड़ा तो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन है, मतलब टैक्स आ जाएगा, मतलब मनी आएगी तो उस पर टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उस पर टैक्स लगा सकते हैं, इनको ये पता रहेगा कि कितनी मनी है हमारे सिस्टम में, किस तरीके से उसको रेगुलेट करना है, तो वो सारी चीजें इनके हाथ में रहेंगी। और थ्री डिफिकल्टीज बोल रहे हैं, देखिए थ्री डिफिकल्ट चॉइस बोल रहे हैं इनको, क्या बोल रहे हैं, एक तो डिक्लेयर ऑफ इनकम, अगर मान लीजिए कोई आदमी वो क्या जो कोई ब्लैक मनी है उसके पास में, वो तीन डिफिकल्ट सिचुएशन फेस कर सकता है। अगर किसी के पास में अनअकाउंटेड मनी है, अनअकाउंटेड वेल्थ है, तो वो क्या करता है, उसको डिक्लेयर कर सकता है और डिक्लेयर करने के बाद में उसके टैक्स पे कर सकता है और पेनल्टी पे कर सकता है, उसके बाद में उसको चीजें मतलब सोल्व हो सकती हैं। और क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो देख लीजिए। और आगे आने वाले इंपैक्ट की बात कर रहे हैं कि अगर आदमी उसको डिस्क्लोज नहीं करता है, अगर डिस्क्लोज नहीं करता है तो फिर क्या होगा, फिर वो 100% उसको एक तरीके से टैक्स देना पड़ेगा, वो सारे जितना भी है मनी उससे हाथ धो बैठेगा। और फिर लॉन्ड्रिंग वाली बात करिए एक तरीके से, वही वो भी कॉस्ट पड़ेगा उसका, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कॉस्ट पे करनी पड़ेगी कन्वर्ट करने के लिए व्हाइट मनी में। तो ये सारे इनके ऊपर इंपैक्ट पड़ेंगे, जिसकी वजह से इनको चीज़ों को सेव करके चलना है। और ब्लैक मनी को देखिए, अगर उसको ढंग से यूज किया जाए तो फिर उसको पब्लिक सेक्टर में यूज कर सकता है, एक तरीके से ट्रांसफर किया जा सकता है वेल्थ को पब्लिक सेक्टर में, एक तरीके से सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स में ट्रांसफर किया जा सकता है, प्रोडक्टिव वे में उसको यूज किया जा सकता है, एक तरीके से गवर्नमेंट का डेप्ट में किया जा सकता है, रिकैपिटलाइजेशन में किया जा सकता है, बैंक में फिर से पैसा आ जाएगा, मतलब प्राइवेट सेक्टर को भी पैसा दिया जा सकता है बैंकों के थ्रू। और सबसे इंपॉर्टेंट देखिए यह प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। एक बार अब इस स्कीम्स के बारे में आप लोग सुन लीजिए थोड़ा। इस स्कीम्स के थ्रू किया क्या जा रहा है, मान लीजिए आपके पास में या किसी के पास में ब्लैक मनी है तो दो काम हो सकते हैं। एक तो आदमी है कि उसको डिस्क्लोज कर दे, जो आदमी उसको डिस्क्लोज कर देगा कि मेरे पास में ब्लैक मनी है और मान लीजिए उसके पास में 100 रुपये हैं, ठीक है ना, छोटा एग्जाम्पल लेके चलिए ज़्यादा समझ में आएगा, 100 रुपये है तो एक काम से इसके क्या कर सकता है वो लगभग अपना 50% तो उसको पेनल्टीज सेस वगैरह देने में उन सब चीज़ों में कट जाएगा, तो 50% तो लगभग उसके खत्म हो जाएंगे और लगभग 50% वो अपने सेव कर सकता है इस स्कीम के तहत। लेकिन अगर कोई इसको डिस्क्लोज नहीं कर सकता है तो उसके 100 रुपये में से लगभग 80% से भी ज़्यादा है उसके खत्म हो जाएंगे टैक्स वैक्स पे करने में, और लगभग जो 20% बचेंगे वो केस वगैरह लड़ने में इधर उधर हो जाएंगे। तो इसको क्या बोला गया है, इसका जो 50% ये बचेगा ये भी इसको प्रधानमंत्री गरीब कल्याण धन में मतलब वो करना, इसका 25% इसको यहाँ पे देना पड़ेगा, जिससे क्या होगा 4 साल के लिए, 4 या 4 साल के लिए है I think, एक मिनट चेक करता हूँ, 4 साल के लिए है, हाँ, तो 4 साल के लिए उसको यहाँ पे उसको रखना पड़ेगा। तो 4 साल के लिए जब उसको रखेगा, 4 साल के बाद में उस पर टैक्स मिलना स्टार्ट होएगा, ठीक है ना। तो एक तरीके से इसको बोला गया था रॉबिन हुड अप्रोच। तो रॉबिन हुड अप्रोच किस लिए बोला गया था, रॉबिन हुड क्या करता था, अमीरों से पैसे चुराता था और गरीबों में आके बांटा करता था उसको। तो ये रॉबिन हुड अप्रोच बोली गई है कि जो ब्लैक मनी है जिसके पास में, उसकी ब्लैक मनी को चुरा के, उसकी ब्लैक मनी को लेके गरीबों में बांटा जा रहा है। तो ये भी एक बहुत ही अच्छी स्कीम है, इसको याद रखिएगा, ब्लैक मनी से रिलेटेड स्कीम है ये। अब सेकंड बेनिफिट देखिए क्या होने वाला है। सेकंड बेनिफिट क्या होने वाला है, एक तो टैक्स इवेजन खत्म हो जाएगा, ठीक है, टैक्स इवेजन खत्म हो जाएगा। टैक्स इवेजन खत्म होने से तो चीजें हो जाएगी और ब्लैक मनी भी एक तरीके से टॉलरेट नहीं की जाएगी, ब्लैक मनी भी खत्म हो जाएगी वाइडर जो पब्लिक स्फीयर में जो चल रही थी। और देखिए दो चीजें और निकल के आ रही हैं जो बोल रहे हैं, एक तो फाइनेंशियल पेनल्टी लगेगी, वो तो सबको पता है, और सोशल कंडेमिनेशन भी होगा एक तरीके से, सोसाइटी भी उसको कंडेम करेगी आने वाले टाइम में। अगर इस तरीके का चीजें देख रहे हैं तो लोगों के बिहेवियर में चेंज देखने को मिलेगा यहाँ पे। मतलब देखिए और तो सारी चीजें सही है अपनी जगह पर, लेकिन जो बिहेवियर में चेंज होता है वो सबसे ज्यादा ऊपर काउंट किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये सारी चीजें जो होती है, जो नेगेटिव स्टेप्स आदमी लेता है, कुछ भी करता है, वो बिहेवियर की वजह से होता है। अगर बिहेवियर चेंज हो जाता है तो फिर सब कुछ चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। और मॉडरेट टैक्स रखा गया है, उसकी वजह से लोग क्या सोचेंगे, यार टैक्स पे कर दे, इससे अच्छा तो इतने ज्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। तो आदमी क्या करेगा, आदमी टैक्स पे करना स्टार्ट कर देगा एज कंपेयर टू अपना किसी धंधे में पड़ना, इस तरीके से धंधे से दूर रहना। और इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट बढ़ गया है, जिस तरीके से सब पेटीएम और डिजिटल कार्ड और अपना क्रेडिट कार्ड वगैरह यूज कर रहे हैं, तो वो बहुत सारे भीम ऐप भी आया हुआ है देखिए मार्केट में, उसके बारे में भी आगे आएगा। तो वो सारी चीज़ें भी हो रही हैं यहाँ पे। टैक्स टू जीडीपी रेशो बढ़ेगा बहुत ज़्यादा, इसकी वजह से बहुत ही अच्छे लेवल पे पहुंचेगा, और जिससे हमारा ग्रोथ बढ़ेगा, हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा, हमारा लोगों के पास में पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी, तो ओवरऑल Economy बढ़ेगी हम लोगों की। और देखिए फिर क्या बोले, इनफॉर्मल जो सेविंग होती है उसके ऊपर यहाँ पे कमेंट कर रहे हैं। देखिए बैंकिंग में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पैसा आने वाला है। जब कैश आएगा एक तरीके से, मतलब बैंकिंग में कैश आएगा तो लोग बाग क्या करना स्टार्ट करेंगे, क्या पैसा तो सारा बैंक में चला गया, अब लोग क्या करेंगे, डिजिटल सिस्टम यूज करने की कोशिश करेंगे, तो जो कैश है जीडीपी में वो घट जाएगा। क्यों? क्योंकि कैश सारा बैंक में जा चुका है और लोग बाग क्या करेंगे, कोई पेटीएम यूज कर रहा है, कोई अब क्रेडिट कार्ड यूज कर रहा है, कोई डेबिट कार्ड यूज कर रहा है, या फिर इस तरीके की चीजें यूज करना स्टार्ट कर देंगे। तो उससे बहुत ज़्यादा फिर एक अच्छे लेवल पे चेंजेस होना स्टार्ट हो जाएगा लोगों के बिहेवियर में भी, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। अब आने वाला एक लेक्चर और बनाता हूँ Demonetisation से लेके। देखिए आराम से चीज़ें डिस्कस करेंगे तो आप लोगों के समझ में भी आएंगी, और ज़्यादा हफरा तफरी में हो जाएंगे तो फिर चीज़ें बेकार हो जाएंगी। तो कोई नहीं, लेक्चर बनने दो, कोई नहीं, पर लेकिन आप लोगों के समझ में आनी चाहिए चीज़ें, ठीक है ना। और आने वाले टाइम में यार इसकी पीडीएफ आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगी। मैं इसकी पीडीएफ भी अब अपलोड करना स्टार्ट करूंगा, पहली वाली भी बची हुई है, उनकी भी पीडीएफ आप लोगों को यहाँ पे फेसबुक के पेज पे मिल जाएगी। ये यूट्यूब का चैनल है। देखिए यार मैं चाहता हूँ कि आपसे कोई भी पैसे ना ले, आप लोगों को सारी चीज़ें अवेलेबल रहें, तो इसलिए जितना हो सकता है मतलब इसको शेयर कीजिए लोगों से और सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आप लोगों को आराम से एजुकेशन मिलती रहे। और सबसे बढ़िया बात रहेगा सब्सक्राइब करने से जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा आप लोगों को सर्च नहीं करना पड़ेगा, आपके पास में नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा उस वीडियो का। तो इसलिए इसको सब्सक्राइब भी कीजिए और चीज़ों को शेयर कीजिए लोगों के साथ में। और इसको पढ़ने के बाद में यार मेरी सबसे ज़्यादा चीज़ वो रहती है, आप पढ़ने के बाद में अपने तक मत रखिए, इससे लोगों को पढ़ाइए, लोगों को समझाइए, उससे आपकी नॉलेज और ज़्यादा बढ़ती है और आप मोटिवेटेड फील करेंगे जब आप लोगों को समझाएंगे। तो ज्ञान अपने तक मत रखिए, ज्ञान कभी भी सीमित नहीं रखना चाहिए, ज्ञान बांटने से और बढ़ता है, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। Thanks lot for listening. जय हिंद।